Good morning student. Myself Hetal Pandya, your Hindi teacher from Shri LG Kakadia secondary school. आज हम हिंदी व्याकरण में वाक्य तथा वाक्य के प्रकार पढ़ेंगे। वाक्य अपने विचारों का आदान प्रदान करने के लिए हमें वाक्यों का सहारा <clears throat> लेना पड़ता है। वाक्य एक पद का भी हो सकता है और एक समूह का भी। वाक्य में आए विभिन्न पदों का अपना अलग अलग अर्थ होता है, पर वाक्य में आए सभी घटक परस्पर मिलकर एक पूरा विचार या संदेश प्रकट करते हैं। वाक्य की परिभाषा। शब्दों को, शब्दों का ऐसा व्यवस्थित सार्थक समूह जो किसी विचार या भाव को पूर्णतः व्यक्त कर सकता है, उसे हम वाक्य कहते हैं। वाक्य के तत्व, वाक्य के प्रमुख तत्व सार्थकता, आकांक्षा, पदक्रम, योग्यता, निकटता, अन्वय। सार्थकता। वाक्य में सार्थक शब्दों का प्रयोग ही होता है। हर पद अपना अर्थ रखता है, अलग से निरर्थक होते हुए भी कुछ शब्द वाक्य में आते ही निश्चित अर्थ में प्रयुक्त होने लगते हैं। जैसे, मेरे सामने ज़्यादा चू चपड़ करने की कोशिश मत करना। इस वाक्य में चू चपड़ निरर्थक होते हुए भी सार्थक की तरह प्रयुक्त हुआ है। योग्यता। वाक्य में जो भी शब्द, जो शब्द आए संदर्भ के अनुरूप अर्थ देने की योग्यता रखता है, तभी वाक्य बनेगा। जैसे, बच्चे खाना चरते हैं। चरते शब्द का प्रयोग जानवरों के लिए होता है, अतः यहाँ चरते शब्द अयोग्य, यहाँ होना चाहिए बच्चे खाना खाते हैं। इस तरह हम योग्यता के बिना कोई शब्द यहाँ पे नहीं लिख सकते। जैसे दूसरा उदाहरण, मैंने पानी खाया, तो वाक्य में प्रयुक्त तीनों शब्द सार्थक है, पर शब्दों के इस समूह में वांछित अर्थ देने की योग्यता की क्षमता नहीं है, जबकि मैंने पानी पिया वाक्य में अर्थ प्रदान करने की योग्यता है, अतः यह वाक्य है। उसके बाद है आकांक्षा। वाक्य छोटा हो या बड़ा, अपने में पूर्ण होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कुछ अधूरा सा हो, एकाध शब्द की आकांक्षा रखे। जैसे सृष्टि खाती है, इस वाक्य में जिज्ञासा बनी रहती है कि क्या खाती है, किसी शब्द की अपेक्षा सी बनी रहती है। इसका पूर्ण रूप से इस प्रकार होना चाहिए, सृष्टि सेब खाती है। या बच्चा पढ़ता है तो बच्चा क्या पढ़ता है, बच्चा किताब पढ़ता है, ऐसे हम लिखे तो वो वाक्य पूर्ण होता है। कौन और क्या का आंसर मिलना चाहिए। उसके बाद है निकटता। निकटता वाक्य के पदों में बिखराव नहीं होना चाहिए, बल्कि परस्पर निकटता होनी चाहिए ताकि भाषा का प्रवाह बना रहे, नहीं तो वह अर्थ देने में असमर्थ होगा।
आप लिखे, मैं, फिर डैश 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 तो नहीं, डैश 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 जाऊँगी, मैं तो नहीं जाऊँगी, ऐसे होना चाहिए। मतलब उसमें ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जगह नहीं छोड़नी चाहिए। बलाघात या स्वाभाविक ठहराव तो उचित है, परंतु एक एक शब्द रुक रुक कर बोलना अशुद्ध वाक्य कहलाता है। उसके बाद है पदक्रम। वाक्य में पदक्रम ही सही होना चाहिए, अन्यथा शब्द कुछ का कुछ अर्थ कर देंगे। निश्चित क्रम अपेक्षित है, नहीं तो अर्थ बदल जाएगा या अस्पष्ट होगा। प्रधानाचार्य तक अब पुस्तक चुकी होंगी बांट, जबकि होना चाहिए प्रधानाचार्य अब तक पुस्तक बांट चुकी होंगी। या हम दूसरा उदाहरण देखें, मैंने केवल एक पत्र लिखा है तो वो अलग होगा। उसके, उसमें क्या होना चाहिए, मैंने केवल एक पत्र लिखा है, एक से अधिक नहीं, या पत्र लिखने के अलावा कुछ नहीं किया है। जबकि दूसरे वाक्य में कोई अमिष्ट या इच्छित अर्थ नहीं निकल रहा है तो उसे हम वाक्य नहीं कह सकते। अन्वय। अन्वय माने मेल। वाक्य में लिंग, वचन, कारक, काल आदि क्रिया के साथ परस्पर मेल होना चाहिए, नहीं तो अर्थ में प्रेषित नहीं होगा। जैसे क्यारी में सुंदर सुंदर फूल खिला, होना चाहिए क्यारी में सुंदर सुंदर फूल खिले। या हम खाना खाता हूँ तो वाक्य में क्रिया का कर्ता से मेल नहीं है, तो क्या होना चाहिए, मैं खाना खाता हूँ। इस तरह कर्ता, कर्म, वचन, कारक, क्रिया आदि में प्रयुक्त मेल होना चाहिए, वरना वाक्य अशुद्ध कहलाएगा। इसके बाद है वाक्य के घटक। वाक्य के दो घटक है, उद्देश्य और विधेय। कि जिन अवयवों को मिलाकर <clears throat> वाक्य की रचना होती है <clears throat> उन्हें वाक्य के घटक कहते हैं। संरचना की दृष्टि से वाक्य के प्रधान रूप से ही दो घटक होते हैं, उद्देश्य और विधेय। अब देखिए उद्देश्य। वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाए वही उस वाक्य का उद्देश्य है। इसके अंतर्गत कर्ता तथा कर्ता का विस्तार, विशेषण, संबोधक, भावोदक आदि आ जाते हैं। विधेय। उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाए वह विधेय है। इसके अंतर्गत क्रिया, क्रिया का विस्तार और कर्म, कर्म विस्तार इत्यादि आ जाते हैं। अब हम देखें कि उसे कैसे, जैसे सचिन आ रहा है तो सचिन आपके स्कूल आ रहा है, बूढ़ा आदमी धीरे धीरे चल रहा है, तो बूढ़ा जो है विशेषण है, आदमी जो है वो कर्ता है, चल रहा है वो क्रिया है, धीरे धीरे है वो क्रिया का विस्तार है।
उसके बाद है, हमारे हिंदी के अध्यापक ने हमें मनोरंजक कहानी सुनाई। तो अध्यापक करता है, कर्ता का विस्तार है हम, हमारे हिंदी के, सुनाई क्रिया है, कर्म है हमें कहानी और कर्म का विस्तार है मनोरंजक। इस तरह हमें उसका विधेय संपूर्ण हो इस तरह देखना चाहिए। उसके बाद है वाक्य के प्रकार। वाक्य के दो प्रकार है, अर्थ के आधार पर और रचना के आधार पर। अर्थ के आधार पर हम देखते हैं, अर्थ के आधार पर विधान वाक्य, विधानवाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, विस्मयादि वाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, संदेहवाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य और विधिवाचक वाक्य। अब हम उसके डिटेल में देखते हैं। विधानवाचक वाक्य, जिन वाक्यों में किसी वस्तु या व्यक्ति की स्थिति अवस्था का बोध हो वे विधानवाचक या सकारात्मक वाक्य कहे जाते हैं। तालाब में अनेक मछलियाँ तैर रही है, स्वामी जी का प्रवचन सुनने लाखों लोग आए। तो इसमें सिंपल होता है, एक ही मतलब सामान्य कथन होगा। उसके बाद है निषेधवाचक। जिस वाक्य में कार्य के न होने का या न करने का बोध हो उसे हम निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। उसमें सकारात्मकता नहीं होती। मैं घूमने नहीं गई, फूल मत तोड़ो, वह घर नहीं जाएगा, मैं आज खाना नहीं खाऊंगा। ये जो नहीं शब्द है, मत है, मतलब न करने का वो है, उसे हम निषेध वाक्य या नकारात्मक वाक्य कह सकते हैं। उसके बाद है प्रश्नवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक वाक्य में प्रश्न विधान वाक्य वाचक और निषेधवाचक दोनों प्रकार के वाक्यों से बनाए जा सकते हैं। प्रश्नवाचक वाक्यों में कोई ना कोई प्रश्न किया जाता है। उसमें हम देखें, इस नगरी का राजा कौन है, राजा का नाम क्या है। प्रश्नवाचक वाक्य में क्या होगा कि कौन, क्या, कहाँ, कैसे, कब, क्यों, इसलिए इसलिए आदि का प्रयोग होता है। इस न, इसकी बकरी कैसे मरी, तो कैसे जो है वो प्रश्नवाचक है। तूने ऐसी मशक क्यों बनाई, तो वो प्रश्नवाचक है। उसके बाद है विस्मयादिवाचक वाक्य। यदि वाक्य में विस्मय, शोक, हर्ष, घृणा, खुशी आदि का भाव अभिव्यक्त हो तो उसे विस्मयादिवाचक वाक्य कहा जाता है। उदाहरण देखें, अरे कितना सुंदर फूल है, ओह यह क्या हो गया, वाह कितना सुंदर घर है। इस तरह अरे यह चोट कैसे लगी, उसमें क्वेश्चन मतलब प्रश्नार्थ वाक्य भी हो सकते हैं। उसके बाद है आज्ञावाचक वाक्य। जिन वाक्यों में आज्ञा, अनुमति, विनय या प्रार्थना का भाव हो, जैसे उदाहरण हम देखें, आप बाहर चले गए, आपकी यात्रा, सॉरी, यहाँ काम शाम तक होना चाहिए तो उसे हम आज्ञावाचक वाक्य कहेंगे। जैसे कि तुम जा सकते हो, कृपया मेरी सहायता कीजिए, उसमें प्रार्थना का भाव है। यहाँ मत बैठो मतलब निर्देश है। इसके बाद है इच्छावाचक वाक्य। जिस वाक्य में वक्ता की इच्छा, आशा, शुभकामना या शाप आदि अभिव्यक्त हो, उसे हम इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। भगवान करे तुम सफल हो, ईश्वर तुम्हारा परिश्रम सफल करे, आपकी इच्छा पूर्ण हो, जा तुझे नरक में भी जगह ना मिले, ऐसे इच्छावाचक वाक्य। उसके बाद है संदेहवाचक वाक्य, जिसमें जिस वाक्य में किसी कार्य के होने में संदेह या संभावना का बोध हो उसे हम संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे संभवतः आज वर्षा होगी, लगता है मैंने इस व्यक्ति को कहीं देखा है, वह सॉरी अब तक वह सो गया होगा। उसके बाद है संकेतवाचक वाक्य, जिस वाक्य में एक क्रिया का होना दूसरे पर निर्भर करे अथवा एक कार्य का संकेत दूसरे कार्य से मिले उसे संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। उदाहरण, परिश्रम करोगे तो अवश्य सफलता मिलेगी, यदि वर्षा अच्छी होगी तो फसल भी अच्छी होगी, यदि मौसम ठीक रहा तो हम घूमने जाएंगे। मतलब एक वाक्य के ऊपर दूसरा वाक्य निर्भर करता है, उसके ऊपर डिपेंडेड है। उसके बाद है विधिवाचक वाक्य। विधिवाचक वाक्य में हम देख सकते हैं कि जिस वाक्य के द्वारा आज्ञा या अनुमति, प्रार्थना या निर्देश आदि का भाव प्रकट होता है उसे हम विधिवाचक वाक्य कहते हैं। तुम जा सकते हो, अनुमति लेनी है। बेइज्जती को निकालो, कसाई को लाओ, आज्ञा है। यहाँ मत बैठो। या इसके बाद है रचना के आधार पर वाक्य के प्रकार। रचना के आधार पर वाक्य के प्रकार तीन है, सरल सरल या साधारण वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। सरल या साधारण वाक्य में सरल या साधारण वाक्य, इसमें साधारण वाक्य भी कहा जा सकता है। इसमें एक वाक्य होता है और एक ही मुख्य क्रिया होती है। हमारे विद्यालय में कल विद्यार्थी परिषद के चुनाव होंगे। नदी तट का रमणीय दृश्य मेरे मन मस्तिष्क पर छा गया। इसमें एक विधेय होता है और एक क्रिया होती है, वह आकार में छोटा होता है। उसके बाद है हम दूसरे उदाहरण भी देख सकते हैं, जैसे कि भार्गव ने कहा, भार्गव ने पुस्तक पढ़ी। उसके बाद हम देखते हैं संयुक्त वाक्य। जिस वाक्य में दो उपवाक्य किसी मुख्य समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं, उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे मैं पढ़ रहा हूँ और तुम लिख रहे हो, इसमें दो उपवाक्य है एवं और समुच्चय बोधक अवयव से जुड़े हैं, अतः निर्देशित विधान संयुक्त वाक्य है। संयुक्त वाक्य के अंतर्गत जितने उपवाक्य होते हैं वे स्वतंत्र होते हैं। उदाहरण, मैं हूँ सत्यकेतु और पत्नी है कामना। आपको सत्य बोलना चाहिए परंतु वह अप्रिय न हो। तुम नहीं जा सकते तो बेटे को भेज देते। उसके बाद है गुरमीत दौड़कर गई और सबको सूचना दे आई। गोकुल तेजी से भागा, नहीं तो महतो उसे मिल न पाते। इसमें दो दो उपवाक्य होते हैं। कभी कभी संयुक्त वाक्य में समुच्चय बोधक अव्यय का लोप भी लोप भी कर दिया जाता है। जैसे दुनिया में रहने वाले रहेंगे, जाने वाले चले जाएंगे, वहाँ और का लोप है। क्या सोचा था और क्या हो गया तो पर पर क्या हो गया तो पर का लोप है। काम किया है इसलिए पैसा तो लूँगा ही, इसलिए का लोप हुआ है। उसके बाद है मिश्र वाक्य। जिस वाक्य की रचना एक से अधिक ऐसे उपवाक्य से हुई हो जिसमें एक प्रधान तथा अन्य वाक्य गौण हो, उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य और उसके आश्रित उपवाक्य हो, उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। उप प्रधान उप उपवाक्य में मुख्य कथन होता है जिसका समर्थन, पूर्ति या विस्तार दूसरा आश्रित उपवाक्य करता है। इनमें से कोई भी उपवाक्य स्वतंत्र नहीं होता है, दोनों को एक दूसरे की अपेक्षा होती है। उदाहरण, मैं देख देखता हूँ कि तुम मेहनत नहीं करते हो। यहाँ पे एक प्रधान वाक्य होगा और बा, बाकी के जो है वो आश्रित उपवाक्य, मतलब उसके रिलेटेड दूसरे वाक्य होंगे, उसे हम मिश्र वाक्य कहेंगे। हिरन की एकमात्र ऐसा पशु, हिरन ही एकमात्र ऐसा पशु है जो कुलंचो भरता है। कुलंचो माने कूदता है। सविता को पुरस्कार मिला क्योंकि उसने एक अच्छा गीत सुनाया था। यह वही भारत देश है जिसे सभी कभी सोने की चिड़िया कहा जाता था। सूरज उगा इसलिए अंधेरा भाग गया, तो सूरज उगा अंधेरा भाग गया उसके ऊपर आश्रित है। भारत देश है उसमें सोने की चिड़िया था, वह आश्रित है, इसलिए इसको मिश्र वाक्य कहते हैं। इस तरह हम देखते हैं कि यह प्रकरण जो है उसमें हमने वाक्य वाक्य में क्या ज़रूरी है वह सीखा, वाक्य के प्रकार कितने हैं वो देखा। ओके, यहाँ पे हम ये कंप्लीट करते हैं। धन्यवाद।